काम चोर देवरानी एक बार की बात है सुश्मा अपने पूरे परिवार के साथ खुशी-खुशी मोहन नगर में रहती थी उसकी दो बहुए थी पल्लवी और शिवानी एक दिन दोनों बहुए रसोय में काम कर रही होती है कि तभी उनकी सास सुश्मा उन्हें बुलाती है अरे बहु जरा इधर तो आना शिवानी जरा जाकर देखना सासुमा क्या कह रही है दीदी आप ही देख लो ना जाकर आपको भी तो सुनाई दे रहा है अरे मैं आटा गुन रही हूं ना तुम चली जाओ हाँ तो मैं भी तो सबजी काट रही हूं न दीदी अरे बहु जल्दी आओ फो ये तो जाएगी नहीं मैं ही जाकर देखती हूं कि क्या करना है पल्लवी सुश्मा के कमरे में जाती है जी ममी जी क्या हुआ शाम को घर पर कुछ महमान आने वाले हैं तो तुम अच्छा सा खाना बना ले ना बहु ठीक है ममी जी आप बता दीजी क्या क्या बनाना है और कितने लोग आ रहे हैं सुनिल की मासी जी और उनका पूरा परिवार आ रहा है कुल मिला कर तीन लोग और हमें मिला कर हुए ना लोग तो अभी सही तयारी करना शुरू कर दो और हाँ घर की सफाई भी कर देना हाँ अच्छे से जी ममी जी सब काम हो जाएगा अब चिंता मत कीजिए पल्लवी शिवानी को घर में महमान आने वाले हैं इसके बारे में बताती है क्या नौ लोगों का खाना बनाना होगा घर की सफाई करनी है बाप्रे सासुमा ने तो हमें घर की नौकरानी ही समझ कर रखा है ऐसा नहीं बोलते शिवारी हम इस घर की बहु है और घर की काम करना हमारा फर्स है दीदी तो है ही सासुमा की चमची जब देखो सासुमा सासुमा मैं तो इतना सारा काम नहीं करने वाली शिवानी कपड़े लेकर गमला साफ कर रही ही होती है और चक्कराने का नाटक करने लगती है आँ मेरा सर चक्रा रहा है तब ही वहाँ पल्लवी और सासु मा जाते हैं अरे बहु क्या हो गया तुम्हें ममी जी बहुत तीस सर में दर्द हो रहा है तुम्हें काम करो शिवानी आराम कर लो नहीं नहीं दीदी घर में मेमान आने वाले हैं मुझे आपकी मदद करनी चाहिए अरे कोई बात नहीं शिवानी तुम्हाराम कर लो मैं सब काम कर लोगी ठीक है दीदी अगर आप इतना कह रही हैं तो आराम कर लेती हूँ शिवानी आराम से अपने कमरे में मैगेजिन पढ़ रही होती है इसे कहते हैं आराम की जिंदगी इतना सारा काम चलो सारा काम खतम हो गया शीवानी को देखाती हूँ